हेलो मित्रों, विद्यार्थी, ये जो हमारा टेस्ट है ये टीजीटी और पीजीटी से संबंधित है। इसमें पहला प्रश्न मैं आपको बताता हूँ कि पहला प्रश्न जो है क्या है। देखिए, हड़प्पा लिपि के बारे में निम्न में से, हड़प्पा सभ्यता लिपि के बारे में निम्न में से कौन सा कथन सही नहीं है। तो इसमें जो है पहले प्रश्न का उत्तर जो क्या है वो वो है कुछ ऐसे उदाहरण भी उपलब्ध हैं कि यह लिपि बाईं ओर से दाईं ओर को लिखी जाती है। और ख जो है, ख उत्तर जो है वो हड़प्पा लिपि शब्दा वो जो है, मैं जैसे मैं आपको बताता हूँ कि प्रश्न नंबर एक और प्रश्न नंबर का एक का जो पहला उत्तर है क, वो मैंने आपको बताया। मैं दूसरा बताता हूँ ख। ख जो है हड़प्पा लिपि शब्दाक्षरिक है, अर्थात पार्टी एक प्रयुक्त प्रतीक किसी शब्द या शब्दांश के लिए होता है, ये ख है। और अगला है ग। ग में जो है, ग में जो उत्तर है वो ये है, यह सामान्य रूप से दाईं ओर से बाईं ओर पढ़ने के लिए पढ़ने के लिए लिखी जाती है। और घ जो उत्तर है वो है लेखन के सबसे लंबे प्रतिरूप में तीस संकेत हैं। तो इनमें जो है इन चारों में कौन सा उत्तर है, कौन सा उत्तर सही है, ये आपको बताना है। तो इसमें मैं आपको बताता हूँ, इसमें जो है जो है जो घ है, घ घ उत्तर जो सही है, इसका जो उत्तर होगा घ है। लेखन के सबसे लंबे प्रतिरूप में तीस संकेत है, ये इस, ये उसका जो है ये उत्तर है। अब अगला आता है प्रश्न नंबर दो। प्रश्न क्या है, मेसोपोटामिया के इतिहास इतिहास में निम्नलिखित में से किस अवधि को प्राथमिकता राज्य राज्य गठन का युग माना जाता है, ये आपको बताना है। मेसोपोटामिया में कि मे, मे, मेसोपोटामिया के बारे में मैंने जो ये प्रश्न आपको बताया कि मेसोपोटामिया के इतिहास में निम्नलिखित में से किस अवधि को प्राथमिकता राज्य गठन का युग माना जाता है, उसमें जो उत्तर हैं वे मैं आपको बताता हूँ। जो कै में जो उत्तर है वो है अल उबैद काल, अल उबैद काल। और ख में है हलाफियान, हलाफियान काल। और ग में है स्मरण काल, ग में क्या है स्मरण काल है। और घ में जो है वह उरुक काल है, घ में क्या है, घ में है उरुक काल। तो आपको इसके बारे में बताना है कि कौन सा इसमें जो है उत्तर सही है।
तो इसमें जो उत्तर सही है वह है घ, उरुक, उरुक का, उरुक काल। अब अगला प्रश्न बनता है, हमारा तीसरा प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन सा, निम्नलिखित में से कौन सा हड़प्पा स्थल हरियाणा में स्थित नहीं है? हरियाणा में स्थित जो है नहीं है, ये आपको बताना है कि कौन सा स्थल जो है हरियाणा में नहीं है। तो इसमें पहला है रोपड़ और ख है बनावली, ग है राखीगढ़ी। क रोपड़ है, घ बनावली, ग राखीगढ़ी और घ है मिथाथल। तो इसमें जो हरियाणा में नहीं पड़ता है वो आपको बताना है। तो देखिए इसमें जो है रोपड़ है, रोपड़ जो है ये हरियाणा में नहीं पड़ता है। प्रश्न नंबर अगला है प्रश्न नंबर चार। प्रश्न नंबर चार है कि मेसोपोटामिया में शामिल क्षेत्र को आज किस नाम से जाना जाता है? मेसोपोटामिया में जो शामिल क्षेत्र हैं उन क्षेत्रों को आज किस नाम से जाना जाता है, यह आपको बताना है। जैसे पूर्वी सीरिया, तुर्की और ग्रीस, पूर्वी, पूर्वी जो सीरिया है, तुर्की और ग्रीस है, और खैमे जो है पूर्वी सीरिया है, दक्षिणी पूर्वी तुर्की है और इराक का अधिकांश भाग है। और ग है ईरान और इरा, ग है ईरान और ईरान और इराक, और घ है ईरान और लेबनान, घ है ईरान और लेबनान। तो आपको बताना है ईरान और लेबनान है या ऑप्शन जो है कै दिया हुआ है पूर्वी सीरिया, तुर्की और ग्रीस, ये है कौन सा है वो आपको बताना है। तो इसमें जो है उत्तर है ख, यानी का जो उत्तर ख है इसमें पूर्वी सीरिया, दक्षिणी पूर्वी तुर्की और इराक का जो अधिकांश भाग है, ये उत्तर इसका जो है सही है कि मेसोपोटामिया में जो शामिल क्षेत्र हैं उनको आज किस नाम से जाना जाता है। तो पूर्वी सीरिया, सीरिया, पूर्वी सीरिया का जो है हिस्सा वो, दक्षिणी पूर्वी तुर्की और इराक का अधिकांश भाग। और ये जो, तो ये उत्तर जो है इसका सही है, उत्तर जो है इसमें ख होगा। अब आपको बताना है, अगला प्रश्न है कि सिंधु घाटी सभ्यता जो है निम्नलिखित में से किसकी प्रकृति थी, यानी का सिंधु घाटी सभ्यता निम्नलिखित किस प्रकृति की थी। यह सिंधु घाटी सभ्यता किस प्रकृति की किस प्रकृति की थी ये आपको बताना है। आध शहरी यानी का आधी शहरी थी या पूरी शहरी थी या शहरी ग्रामीण थी या ग्रामीण थी, ये आपको बताना है। सिंधु घाटी सभ्यता किस तरह की, किस तरीके, किस तरह की थी ये आपको बताना है। तो इसमें मैंने बताया पहला ऑप्शन जो है क में आध शहरी और ख में शहरी और ग में शहरी और ग्रामीण और घ में है ग्रामीण। तो इसमें जो उत्तर होगा शहरी होगा। सिंधु घाटी सभ्यता जो थी उस, उसका वो जो थी वो शहरी थी। अगला प्रश्न आता है हड़प्पा संस्कृति के विध्वंस के लिए, हड़प्पा संस्कृति के विध्वंस के लिए हड़प्पा जो सभ्यता है, हड़प्पा, हड़प्पा संस्कृति, हड़प्पा संस्कृति, हड़प्पा संस्कृति के विध्वंस के लिए आर्य आक्रमण के सिद्धांत का प्रतिपादन किसने किया? यानी का जो हड़प्पा सभ्यता थी, हड़प्पा जो सभ्यता थी, हड़प्पा संस्कृति, हड़प्पा सभ्यता, हड़प्पा संस्कृति, तो इसके विध्वंस के लिए विध्वंस के लिए आर्य, आर्य जो आक्रमण के सिद्धांत का प्रतिपादन किसने किया? यानी का ये किसने कहा कि इस हड़प्पा सभ्यता, हड़प्पा संस्कृति का जो विध्वंस है ये आर्य आक्रमण ने किया है। इसका मतलब ये होता है कि हड़प्पा संस्कृति के विध्वंस यानी का उसका जो है उसको, उसका विनाश किसने किया? तो इसमें बताया है एक विद्वान ने कि आर्य, आर्यों ने किया। तो प्रश्न ये बनता है हड़प्पा संस्कृति के विनाश का या विध्वंस के लिए, विध्वंस के लिए आर्य आक्रमण के सिद्धांत का प्रतिपादन किसने किया? तो इसमें है जॉन मार्शल है और मार्टिमर व्हीलर है और बीबी लाल है और घ में जो है बी के, बी के थापड़ है, बी के थापड़। तो इसमें उत्तर कौन सा होगा? जॉन मार्शल होगा या मार्टिमर व्हीलर होगा, बीबी लाल होगा या बी के थापड़ होगा? तो इसमें जो उत्तर है, इसमें उत्तर है ख, ख है मार्टिमर व्हीलर। इसी इसी, इसी ने ये कहा कि आर्य आक्रमण जो है, आर्य आक्रमण इसका जिम्मेदार है हड़प्पा संस्कृति के विध्वंस का। देखिए अगला जो प्रश्न बनता है वह है मिट्टी के प्राचीनतम दो सौ चौहत्तर मोहरे, मिट्टी की प्राचीनतम, मिट्टी की प्राचीनतम दो सौ चौहत्तर मोहरे किस पूरा स्थल के उत्खनन से प्राप्त हुई है? जैसे क है मोहनजोदड़ो और ख है, ख में है गनेरीवाल, और ग में है कायथ और घ में जो है वो है बसाड़। दोबारा मैं आपको बताता हूँ, देखिए पहले में है मोहनजोदड़ो, ख में है गनेरीवाल, ग में कायथ और घ में है बसाड़। तो इसका उत्तर जो होगा वो बसाड़ होगा। आपको बताना है अगले प्रश्न, अगला प्रश्न है किस किस हड़प्पा स्थल से एक मानव अस्थि पिंजर के निकट एक बकरे का अस्थि पिंजर प्राप्त हुआ है। तो एक है इसमें लोथल है और दूसरा है कालीबंगा और तीसरा है हड़प्पा और चौथा है इसमें मोहनजोदड़ो। तो आपको बताना है ए, ऐसा कौन सा हड़प्पा स्थल है जहां एक मानव अस्थि पिंजर के निकट एक बकरे का अस्थि पिंजर प्राप्त हुआ है। तो इसमें लोथल है, कालीबंगा है, हड़प्पा है और इसमें जो है मोहनजोदड़ो है। तो इसका उत्तर जो होगा मोहनजोदड़ो होगा। अगला प्रश्न है निम्न हड़प्पाई स्थलों में जिनमें चावल की खेती के प्रमाण मिले हैं वो बताना है कि ये जो चार ऑप्शन दिए हैं इनमें से बताना है कि हड़प्पाई वो कौन कौन सा या कौन से हड़प्पाई स्थल हैं जहां से हमें चावल की खेती के प्रमाण मिले हैं। तो इसमें कालीबंगा है, लोथल है, मोहनजोदड़ो है और आपका है सुरकोटड़ा। तो इसमें से आपको बताना है जहां से हमें चावल की खेती के प्रमाण मिले हैं। तो चावल की खेती के प्रमाण मिले हैं काली कालीबंगा से मिले हैं और लोथल से मिले। इन दोनों स्थलों से जो हमें चावल की खेती के प्रमाण मिले हैं। और प्रश्न ये था कि निम्न हड़प्पाई स्थलों में जिनमें चावल की खेती के प्रमाण मिले हैं तो कौन कौन से हैं? तो कालीबंगा और लोथल ये दोनों हैं। अगला प्रश्न है कि किस किस पूरा स्थल की अगला प्रश्न है कि किस पूरा स्थल के दुर्ग से सात अग्निकुंड मिले हैं? किस पूरा स्थल का कोई दुर्ग होगा या किला कहिए, वहाँ से हमें सात अग्निकुंड प्राप्त हुए हैं। तो वह कौन सा पूरा स्थल है जहाँ से हमें वह वह कौन सा पूरा स्थल है, यानी का कौन से पूरा स्थल के दुर्ग से या किले से कि दुर्ग में या किले में हमें सात अग्नि, अग्निकुंड प्राप्त हुए हैं। तो उसमें हड़प्पा है, पहले नंबर पर हड़प्पा है, फिर है मोहनजोदड़ो है, उसके बाद है लोथल और उसके बाद है कालीबंगा। तो आपको बताना है कि इसका इसका जो है उत्तर कौन सा सही है। पूरा स्थल है, पूरा स्थल में एक दुर्ग है, दुर्ग यानी का किला है, और उस किले में सात अग्निकुंड प्राप्त हुए हैं। तो ये प्रश्न है कि किस पूरा स्थल के दुर्ग में सात अग्निकुंड प्राप्त हुए हैं। तो हड़प्पा, मोहनजोदड़ो, लोथल, कालीबंगा तो कौन सा है? तो इसमें उत्तर होगा कालीबंगा। अगला हमारा प्रश्न बनता है, हड़प्पा का कौन सा स्थल, हड़प्पा का कौन सा स्थल, हड़प्पा का कौन सा स्थल भूकंप के आरंभिक साक्ष्यों को दर्शाता है? भूकंप के आरंभिक साक्ष्यों को दर्शाता है। इनमें हड़प्पा भी है, इनमें धोलावीरा भी है। हड़प्पा होया, धोलावीरा हुआ और मोहनजोदड़ो हुआ और कालीबंगा। तो इन इन चार ऑप्शनों में कौन सा उत्तर है? ये चार उत्तर दिए हुए हैं, इनमें सही उत्तर आपको बताना है। पहला है हड़प्पा, दूसरा धोलावीरा, चौथा मोहनजोदड़ो और तीसरा मोहनजोदड़ो, चौथा है कालीबंगा। तो इनमें जो है उत्तर है कालीबंगा। कालीबंगा से भूकंप के आरंभिक साक्ष्य साक्ष्य हमें मिलते हैं। अगला प्रश्न है अग्नि पूजा के साक्ष्य। अग्नि पूजा के साक्ष्य हड़प्पा संस्कृति के किस स्थल से, स्थल से मिले हैं? नंबर एक है कालीबंगा, नंबर दो है राखीगढ़ी। नंबर एक कालीबंगा, राखीगढ़ी और हड़प्पा है और रंगपुर है। तो आपको बताना है कि हड़प्पा संस्कृति के किस स्थल से हमें जो है ये मिले हैं। अग्नि पूजा के साक्ष्य हमें हड़प्पा संस्कृति के किस स्थल से मिले हैं? कालीबंगा, राखीगढ़ी, हड़प्पा और रंगपुर। तो आपको बताना है। तो इसमें उत्तर है कालीबंगा।
अगला प्रश्न है, हड़प्पन स्तर से पकी मिट्टी का पैमाना पार्टी वेदित है। पक्की मिट्टी का जो पैमाना पार्टी वेदित है वो कहाँ से है? लोथल से है, कालीबंगा से है, लोथल है, कालीबंगा है और धोलावीरा है या सुरकोटड़ा है। कहाँ से हमें पक्की पकी पकी मिट्टी का पैमाना पार्टी वेदित होता है? तो इसका उत्तर होगा कालीबंगा, कालीबंगा। अगला प्रश्न बनता है, रेखीय मापन के लिए, रेखीय मापन के लिए हाथी दांत का पैमाना प्राप्त हुआ है। रेखीय मापन के लिए हाथी दांत का पैमाना प्राप्त हुआ है, लोथल से हुआ है, कालीबंगा से हुआ है, या कालीबंगा हुआ धोलावीरा से हुआ है, या सुरकोटड़ा से हुआ है। कहाँ से जो है प्राप्त हुआ है हाथी दांत का पैमाना रेखीय मापन के लिए? तो इसका उत्तर है काली, वो इसका उत्तर है लोथल। अगला हमारा प्रश्न है प्रश्न नंबर पंद्रह, निम्नलिखित निम्न स्थल हड़प्पीय स्थल में कहाँ से जो है मजदूरों के मकानों के अवशेष प्राप्त हुए हैं? यानी कि हड़प्पाई स्थल में कहाँ से, हड़प्पाई स्थल में कहाँ से मजदूरों के मकानों के अवशेष प्राप्त हुए हैं, ये आपको बताना है। नंबर एक है कै में है हड़प्पा, ख में है चन्हूदड़ो, ग में है रंगपुर और घ में है रोपड़। तो आपको बताना है कौन सा उत्तर सही है, वह कौन सा हड़प्पीय स्थल है जहाँ से मजदूरों के मकानों के अवशेष प्राप्त हुए हैं? तो वो स्थल है हड़प्पा। एक मुद्रा पर एक व्यक्ति, एक मुद्रा पर एक व्यक्ति, एक मुद्रा पर एक व्यक्ति बाघ, बाघ से लड़ता हुआ अंकित है। यह किस हड़प्पन स्थल से प्राप्त हुई है? कि यह किस हड़प्पन स्थल से प्राप्त हुई है? नंबर क्या है? नंबर एक मोहनजोदड़ो, नंबर दो है राखीगढ़ी और नंबर तीन है कालीबंगा और नंबर चार है बनावली। वह कौन सा हड़प्पन स्थल है जहां से एक व्यक्ति बाघ से लड़ता हुआ अंकित है? तो इसमें मोहनजोदड़ो, राखीगढ़ी, कालीबंगा, बनावली। तो इसका उत्तर होगा कालीबंगा।
अधोलिखित में किस पूरा स्थल से, अधोलिखित में किस पूरा स्थल से मिट्टी के रथ का नमूना प्राप्त हुआ है? मिट्टी के रथ का नमूना प्राप्त हुआ है। इसमें क्या है, एक है कालीबंगा है और एक है इसमें राखीगढ़ी, और गै में जो है मोहनजोदड़ो है, और घ में जो है धोलावीरा है। तो आपको बताना है कि इनमें कौन सा जो है उत्तर सही है, कि किस स्थल से हमें मिट्टी के रथ का नमूना प्राप्त होता है। तो कालीबंगा, राखीगढ़ी, मोहनजोदड़ो, धोलावीरा, इनमें आपको बताना है कि वह कौन सा स्थल है। इनमें जो उत्तर होगा वह राखी गढ़ी है, राखी गढ़ी। समाधि जो अगला प्रश्न है, समाधि एच का संबंध, समाधि <clears throat> H का संबंध हड़प्पा संस्कृति के किस स्थल से है? तो <clears throat> क्या में है हड़प्पा, उसके बाद है कालीबंगा, उसके बाद है रोपड़, उसके बाद है पिराक। तो इसमें आपको बताना है हड़प्पा, कालीबंगा, रोपड़, पिराक, इनमें कौन सा उत्तर सही है। तो इनमें जो उत्तर सही है वो हड़प्पा है। अगला प्रश्न है, सिंधु घाटी सभ्यता के किस आवास आवासीय क्षेत्र में निम्नलिखित में से कौन सा आरोहण क्रम सही है? यानी का <clears throat> Sindhu घाटी सभ्यता के किस आवा आवासीय क्षेत्र में निम्नलिखित में से कौन सा आरोहण क्रम सही है? नंबर एक है हड़प्पा, मोहनजोदड़ो, धोलावीरा। हड़प्पा, मोहनजोदड़ो, धोलावीरा, हड़प्पा। <clears throat> अगला जो ऑप्शन है हड़प्पा, धोलावीरा, मोहनजोदड़ो, और ग में है धोलावीरा, मोहनजोदड़ो, हड़प्पा। घ में है मोहनजोदड़ो, धोलावीरा, हड़प्पा। तो इसका आपको उत्तर बताना है कि किस हड़प्पाई आवासीय क्षेत्र में निम्नलिखित में से कौन सा आरोहण क्रम सही है। यानी का जो हड़प्पाई हड़प्पाई स्थल हैं उनमें जो आवासीय क्षेत्र है उनका आरोहण क्रम बताना है आपको। तो इसमें जो आरोहण क्रम है यानी का जो अवरोही क्रम होता है घटता हुआ होता है, आरोही क्रम होता है बढ़ता हुआ। <clears throat> तो ये आपको बताना है। तो इसमें जो है पहला ऑप्शन है हड़प्पा, मोहनजोदड़ो और धोलावीरा। हड़प्पा, मोहनजोदड़ो, धोलावीरा। अगला प्रश्न है ताम्र निधियाँ, ताम्र निधियाँ, ताम्र निधियाँ आर्यों की, आर्यों की कर्तव्य है, यह किसका कथन है? कै में जो है एच गैल्ड्रन है और ख में एस पीगट है और ग में है एम व्हीलर या मार्टिमर व्हीलर कहिए और घ में है वीजी चाइल्ड। तो इसके बारे में आप ये प्रश्न बनता है कि ताम्र निधियां आर्यों की कर्तव्य हैं, यह किसका कथन है, ये जो है किसने कहा? तो इसमें H Geldern, S Piggott, M Wheeler और वीजी चाइल्ड। तो इसका उत्तर आपको बताना है। इसमें उत्तर जो है पहला है कै, एच गैल्ड्रन। अगला प्रश्न है हड़प्पा संस्कृति के किस स्थल से मध्य नगर का प्रमाण मिला है? मध्य नगर का प्रमाण मिला है, इसमें है कालीबंगा भी है, इसमें राखीगढ़ी भी है और सुतका गैंडोर भी है और बनावली भी है। तो प्रश्न यह है कि किस हड़प्पा स्थल से मध्य नगर का प्रमाण मिला है? तो इसमें उत्तर होगा कालीबंगा। अगला प्रश्न है सिंधु सभ्यता के लोगों के लिए डील वाला बैल था। जो सिंधु घाटी सभ्यता के लोग थे उनके लिए जो है जो डील वाला बैल था वो, वो वे जो है वो उसका जो है वो किस तरीके से उसे मानते थे। सिंधु घाटी सभ्यता में सिंधु घाटी सभ्यता के जो लोग थे लोगों लोगों के लिए डील वाला बैल था। तो इसका जो उत्तर है इसके चार उत्तर हैं। नंबर एक है देसी पशु, यानी का जो क है, क में है देसी पशु।
ख में है विदेशी पशु और ग में ग में है पवित्र पशु और घ में है बलि पशु। मैं दोबारा से आपको बताता हूँ कि हड़प्पा सभ्यता के लोगों के लिए डील वाला बैल क्या महत्व रखता था या उसे वे कैसा समझते थे या उसे वे क्या मानते थे। तो पहला जो पर्सन है, पहला जो ऑप्शन है क, वो है, उसमें है देसी पशु, ख में है विदेशी पशु, ग में है पवित्र पशु और घ में है बलि पशु। तो इसका उत्तर जो होगा, इसका उत्तर होगा पवित्र पशु। अगला प्रश्न है, पूर्ण जो हड़प्पा सभ्यता है, पूर्ण विकसित हड़प्पा सभ्यता लगभग कितनी शताब्दी तक जीवित रही? ये आपको बताना है कि जो हड़प्पा सभ्यता है वो लगभग कितनी शताब्दी तक जो है वो जीवित रही है। तो इसमें जो है चार है, पाँच है और सात है और तीन है, ये आपको बताना है। तो इसका जो उत्तर होगा वो सात होगा। अगला प्रश्न है, सिंधु सभ्यता के सबसे पूर्वी स्थल आलमगीरपुर का उत्खनन किया था। तो इसमें है वाई डी शर्मा द्वारा, ए घोष द्वारा, बी के थापर द्वारा या बी बी लाल द्वारा। तो इसका आपको जो है उत्तर बताना है। इसका उत्तर है वाई डी शर्मा। अगला प्रश्न है और आखिरी प्रश्न है, ये आखिरी है, सिंधु सभ्यता से संबंधित सिंधु सिंधु सभ्यता से संबंधित निम्नलिखित पूरा स्थलों में कौन सा या कौन उत्तर प्रदेश में स्थित है? लोथल, आलमगीरपुर, रोपड़ या राखीगढ़ी? तो इसका उत्तर आलमगीरपुर है। इसका जो उत्तर होगा आलमगीरपुर। ये स्थल जो है उत्तर प्रदेश में स्थित है। ये जो हमारा टेस्ट था ये टीजीटी और पीजीटी से संबंधित था। आपको ये हमारा टेस्ट कैसा लगा, आप लाइक करें, कमेंट करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.